सभी को जय हिंद। सत्ताईस तारीख को जिन हमारे जय जवान के वीर सैनिकों ने टफ फाइट करके कम से कम पाँच छः लड़कों ने निकाला हुआ है, उनको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और आज भी दो लड़कों की फ़ोटो आई थी, उनने भी बहुत अच्छा किया, उनको भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ। साथ ही मैं अपने मन से बता दूँ एक बात कि वहाँ jai jawan physical अकादमी के जो वीर सैनिक गए हुए हैं, वो अपने नाम को ध्यान में रखते हुए अपने कार्यों को करें। मैंने पहले ही बोला था कि इस साल ढाई तीन साल से भर्ती नहीं हुई है, तो फाइट हमें तगड़ी मिलेगी और टेक टू टेक फाइट करीब होगी। रनिंग 1600 मीटर एक माइंड गेम होती है, कोई ज़्यादा पाँच किलोमीटर दस किलोमीटर नहीं होता है जिसमें सामने वाला आपको ज़्यादा मौका देगा। सौ दो सौ ढाई सौ जितने भी दौड़ रहे हों, सब वहाँ पास होने के लिए ही प्रयास करते हैं। और उसके बीच में हमारी jai jawan के अकादमी के युवा सैनिक भी उस फाइट में रहते हैं। 1600 मीटर एक माइंड गेम होता है। पहला राउंड मारने के बाद मैंने बताया था, प्रथम राउंड चीता जैसे, दूजे तीजे में शेर बलवान, चौथे चक्कर के आते ही मैं बन जाऊँ तूफान। इस कविता को मैंने बनाया था कुछ सोच समझ के, जिसके ऊपर मैंने कईयों बार इन चीज़ों को याद करते हुए अब हमारे भारतीय इतिहास को, आल्हा उदल की कहानियों को याद करते हुए कई चीज़ों को एक हौसले के साथ रनिंग को फिनिश किया है। उसी प्रकार से मैंने बताया था कि जो पहला चक्कर है चीते जैसा होगा, मतलब पहला चक्कर हमारा तेज होगा। हमेशा चीता लपकता है, चीते की जो रनिंग है वो शेर से भी तेज होती है। दूजे तीजे में शेर बलवान, दूसरा और तीसरा राउंड हमारा लपक के पहला राउंड पूरा किए, शरीर थोड़ा थका होता है, तब दूजे तीजे में शेर बलवान, मतलब थोड़ा सा ही कम करना है, अन्यथा उसी रफ्तार से लीड करते हुए चलना है। और चौथे चक्कर के आते ही मैं बन जाऊँ तूफान। जैसे ही चौथा चक्कर आता है, जितनी जान है लीड लेते हुए पूरी झोंक देना है। तो यही मेरा आज बताने का मकसद था कि पहला चक्कर के बाद सांस भरेगी कदम थकेंगे फिर भी लगाओ पूरी जान। मैंने इस कविता में लिखा हुआ है कि पहला चक्कर लगाने के पश्चात सांस भरेगी और कदम भी थकेंगे। एक मन में आएगा कि यार छोड़ दे, बहुत थक गया, लेकिन एक दूसरे मन में आएगा कि नहीं, तू पीछे हट, तेरे बस का रोग नहीं है, छोड़ना नहीं है, इसको एकदम फिनिश करना है। और वही चीज़ आपको विजय की ओर बढ़ाती है। सब कोई थकता है। तो मैं निवेदन करूंगा कि कल के जो हमारे धावक हैं वो बढ़िया करें, दमदार शेरों के जैसे फाइट करें, पहला तेज राउंड मारे, बढ़िया, ज़्यादा दूसरों को मौका नहीं देना है, क्योंकि 1600 मीटर रनिंग ज़्यादा लंबी नहीं होती है कि जो 4-5 किलोमीटर तक मैं फिर क्रॉस करूंगा। यहाँ तो जो लीड बना लेगा एक बार, उसको पीछे लाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए अपनी जो स्टार्टिंग से ही पहला चक्कर बढ़िया चीते के जैसा लपक के ले और दूजे तीजे में शेर जैसे रनिंग करे दमदार तरीके से बिना डरे, और चौथे राउंड को आते ही तूफान बन जाए। इस बात का सभी लोग ध्यान रख के कल रनिंग करेंगे। मेरी कविता की दो लाइनें तो बनाया था मैंने। ऐसी तूफानी दौड़ ऐसी लगाऊं, मैं बन जाऊं फौजी महान। इस गाथा के लिए साक्षी बनेगा भोपाल का लाल परेड मैदान। तो यह बात मैंने सिंपल इसमें नहीं कही है। तूफानी दौड़ लगानी ही पड़ेगी आपको, क्योंकि सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ की भीड़ चलती है वहाँ पे। यदि भीड़ में फंस गए तो वहीं उलझ में रह जाओगे, दूसरे लोग मौका नहीं देंगे। इसलिए आपको पहले थोड़ी सी लीड बना के चलना है। लीड लेनी है बीस पच्चीस के अंदर में, जैसा भी बात वहाँ स्थिति को जायजा लेते हुए आप लास्ट तक खींचिए चार राउंड, कोई ज़्यादा नहीं है, और बहुत बढ़िया रिजल्ट लाइए। बाकी अपने तरफ से अपना बेस्ट दीजिए, मैं ये भी नहीं बोलता कि आप वहाँ पे गिर पड़ जाओ, लेकिन अपने तरफ से बेस्ट रिजल्ट दीजिए, बेस्ट अपने रिजल्ट लाइए, बढ़िया जीवन के लिए बहुत अच्छा होगा। जय हिंद, जय भारत। कल की रनिंग के लिए पुनः एक बार आप सभी लोगों को बहुत बहुत तहे दिल से शुभकामनाएं, और एक्सीलेटर को कम मत होने देना चारों राउंड तक। इसी के साथ पुनः एक बार शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।